Hello students, welcome to Unacademy Let's Crack Foundation and NTSE YouTube channel. Myself Ajay Singh, your mathematics and mental ability mentor. ठीक है बच्चों, तो आज का टॉपिक है clock टेस्ट। ठीक है, clock टेस्ट में भी एक स्पेशल चीज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं, golden values, जिसमें मैं हमेशा clock टेस्ट के अंदर दो वैल्यूज होती हैं गोल्डन, 720 बाई 11 एंड 720 बाई 13। तो एक golden value के बारे में आज मैं लेक्चर में डिस्कस करने वाला हूं। इस पे बेस्ड लास्ट थ्री इयर्स में दो बार NTSE स्टेज टू में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ठीक है, सिंपल आपको फिजिक्स की नॉलेज होनी चाहिए। ठीक है, जब हम पहली बार उस क्वेश्चन को देखेंगे बहुत समय लग सकता है, बहुत दिक्कत हो सकती है, बट आज का जो लेक्चर देखने के बाद इस टाइप के जब भी क्वेश्चंस आपके सामने आएंगे, मैं गारंटी कह रहा हूं विद इन टेन सेकेंड्स आप ये आंसर निकाल दोगे। ठीक है बच्चों, तो चलो शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूं, माई सेल्फ Ajay Singh, आपको मैथ्स और मेंटल एबिलिटी में आपको पढ़ा रहा हूं। सेवन प्लस ईयर का teaching experience plus verified educator, more than hundred plus NTSE scholar को मेंटर कर चुका हूं। ये अपना टेलीग्राम चैनल है बच्चों, फटाफट से आप जाइएगा ज्वाइन कर लीजिएगा, जिससे आपको अपकमिंग वीडियोस के update, lecture note, study material आप लोगों को रेगुलर मिलता रहेगा। प्लस Subscribe करने पे live classes, weekly test, structure courses, unlimited access मिलेगा। आइकॉनिक Subscribe करने पे study planner, study material, expert guideline, test analysis, साथ ही साथ आपको पर्सनल गाइडेंस वहां पे मिलने वाला है। तो I will recommend go for either one, two और three year and use the code AJSM। इस पे आपको इंस्टेंटली टेन परसेंट का डिस्काउंट वहां पर मिल जाएगा। ये आइकॉनिक की प्राइसिंग है बच्चों, नाइन टू टेन मूविंग बच्चा go for one year, eight to nine moving बच्चा go for two year and seven to eight moving बच्चा गो फॉर थ्री ईयर, क्योंकि आपको पता है जैसे जैसे आपके नंबर ऑफ मंथ्स इंक्रीज हो रहे हैं वैसे वैसे आप लोगों का पर मंथ कॉस्टिंग जो है कम होता जा रहा है। तो काफी इकोनॉमिकल प्लान है। Subscribe करने के बाद फटाफट से आप जाके मेरा कोर्स ऑलरेडी चल रहा है उसके अंदर आप इनरोल कर लीजिएगा। ठीक है, जिसके अंदर मैं आप लोगों को मेंटल एबिलिटी कंप्लीट करवाने वाला हूं। एस्पायर टू पॉइंट ओ अपना कोर्स है, फाइव पी एम इसकी क्लासेस होती है। ठीक है बच्चों, चलो तो जो क्वेश्चन पूछा गया है वो क्वेश्चन कुछ इस तरीके का है। ठीक है ना, एग्जैक्टली सेम प्रॉब्लम नहीं है, हो सकता है उसमें डेटा थोड़ा सा अलग हो। ठीक है, और बेसिकली इस प्रॉब्लम को हम बोलते हैं कि जैसे हमने काफी सारी चीजें सीखी है कि मिनट हैंड आवर हैंड कब कोइंसाइड करेंगे, कब वो अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे। यहां पे क्या हो रहा है कि कितने समय बाद मिनट हैंड और आवर हैंड अगर एक पर्टिकुलर पोजीशन दे रखी है तो कितने समय के बाद मिनट हैंड आवर हैंड एक दूसरे को एक्सचेंज करेंगे। जैसे मान लो कोई कोई एग्जांपल के तौर पे अगर मैं लेकर चलूं, मान लेते हैं कि दो बजकर लगभग ये रहा टू, ये रहा थ्री, ये रहा ट्वेल्व, वन, ठीक है, मान लेते कुछ ऐसा सिचुएशन है कि दो बजकर समथिंग कुछ समय है कि कितने समय बाद, कुछ समय के बाद क्या होगा कि ये जो आर हैंड है वो यहाँ पे आ जाएगा और मिनट हैंड है वो ऊपर चला जाएगा। ठीक है, तो अगर मैं देखूँ तो अप्रोक्सीमेट की पहले जो समय था वो लगभग दो बजकर समथिंग था, और जब बाद में ये सिचुएशन क्रिएट हुई कि जब मिनट हैंड और आर हैंड ने एक दूसरे को बदल दिया तो आई थिंक तीन बजकर समथिंग कुछ समय होगा। और मोटा मोटा अगर मैं ध्यान से भी इस चीज को समझू ना तो दो बजकर पंद्रह के आसपास मिनट है, फिर तीन बजकर दस मिनट के आसपास वो मिल जाएगा, एक्सचेंज कर लेगा, तो लगभग पचास पचपन मिनट के आसपास का ये समय होगा। बट ये भी तो सिचुएशन हो सकती थी कि मिनट हैंड यहाँ पे होता चार से पाँच के बीच में, जब ये एक्सचेंज करता, जब ये एक्सचेंज करता तो क्या होता, तो जब ये एक्सचेंज करता बच्चों तो अगर आप देखोगे पहले दो बजकर समथिंग कुछ समय था, अब चार बजकर समथिंग कुछ समय है, तो ये लगभग दो घंटे के आसपास का समय हो गया। तो अप्रोक्सीमेट तो हम यहाँ पे कैलकुलेट कर लेंगे, बट जो मेरे ऑप्शंस है ना वो भी बड़े मतलब दयालु ऑप्शंस है, बहुत पास पास है, तो हमको एग्जैक्ट आंसर निकालना ही पड़ेगा यहाँ पे। ठीक है, तो इसको हम जो कॉन्सेप्ट जो हम यूज करेंगे दैट इज फिजिक्स का स्पीड एंड मोशन जो वाला चैप्टर स्पीड वेलोसिटी डिस्टेंस वाला कॉन्सेप्ट है वो वो यूज करने वाले हैं। उससे पहले आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि मिनट हैंड जो है, मिनट हैंड जो है वो सिक्स डिग्री पर मिनट की स्पीड से जाता है। मिनट हैंड जो है वो सिक्स डिग्री पर मिनट की स्पीड से जाता है और आर हैंड जो है वो हाफ डिग्री पर मिनट की स्पीड से जाता है। आई बात समझ में? ये आर हैंड का स्पीड है और ये मिनट हैंड का स्पीड है। क्लियर है बच्चों? ठीक है, तो करते हैं इस प्रॉब्लम को कि लेट सपोज, ध्यान से सुनिएगा, लेट सपोज जो समय है, मान लेता हूँ ऐसा कुछ हो जाए कि शुरुआत में, ध्यान से देखना, वन टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स एंड ये ट्वेल्व। ठीक है, ये मिनट हैंड है मेरा, ये आर हैंड है मेरा। ठीक है, ध्यान से समझना इस चीज को। और वो सिचुएशन अलग है, यहाँ पे अभी ये इस प्रॉब्लम को नहीं कर रहा हूँ मैं, एक नॉर्मल प्रॉब्लम देख रहा हूँ कि दो से तीन के बीच में मैं घर से बाहर निकला और तीन से चार के बीच में मैं घर में वापस आया और मैंने क्या देखा कि मिनट हैंड और आर हैंड है वो एक दूसरे को बदल चुके हैं, एक्सचेंज कर चुके हैं। ठीक है, तो अगर बच्चों ध्यान से सुनिएगा, आर हैंड ने अगर थीटा डिग्री ट्रेवल किया है, आर हैंड ने अगर थीटा डिग्री ट्रेवल किया है तो time taken by R hand is angle theta divided by इसका स्पीड विच इज 2 थीटा। ठीक है, time taken by R hand is what, जितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है, और यहां पे एंगुलर डिस्टेंस, डिस्टेंस की बात होगी, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट की बात होगी, जितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है divided by speed of R hand. ठीक है, और इसी टाइम पे मिनट हैंड यहां से उठ के यहां गया, ऐसा तो होगा नहीं ना कि उल्टा चलने लग जाएगा कि चल भाई एक्सचेंज कर लेते हैं पोजीशन, ऐसा तो नहीं होगा। अगर ये थीटा डिग्री है तो ये 360 माइनस थीटा डिग्री होगा, ये 360 माइनस थीटा डिग्री होगा क्या, यस और नॉट। और मैं यहां पे लिख सकता हूं कि time taken by minute hand in this whole process is distance 360 minus theta divided by speed which is 6। और ये जो भी सारा काम हुआ है ये एक सेम टाइम में हुआ है, उसी दौरान हुआ है। जब आर हैंड मिनट हैंड की जगह आया, ऐसा नहीं हुआ होगा कि आर हैंड मिनट हैंड की जगह आया और बातें की मिनट हैंड से चलो और क्या हाल चाल है, फिर मिनट हैंड निकला वहां से, नहीं, ये सारा काम जो वो एक साथ हुआ है। मतलब ये बात मैं बोल सकता हूं कि time taken by R hand and time taken by minute hand will be the equal, yes और नॉट। और अगर ये इक्वल है तो मैं लिख सकता हूं 2 theta equals to 360 minus theta by 6, तो यहां से आएगा 12 थीटा इक्वल्स टू 360 माइनस थीटा, यहां से आएगा 13 थीटा इक्वल्स टू 360 और थीटा का वैल्यू 360 बाई 13, थीटा का वैल्यू 360 बाई 13। ठीक है, ये तो डिस्प्लेसमेंट आया ना 360 बाई 13, तो टाइम कितना लगा, टाइम कितना लगा, टाइम जो लगा है दैट इज 720 बाय 13। मतलब मैं ये बात बोल सकता हूं कि minute hand hour hand in every 720 by 13 minute एक दूसरे की पोजीशंस को एक्सचेंज कर लेते हैं इन एवरी 720 बाय 13 मिनट। ठीक है, बट अभी भी समस्या खत्म नहीं हुई है, ध्यान से सुनना। अगर मैं आपको यह बोलूं कि मैं 2 से 3 के बीच में घर से बाहर गया था, 3 से 4 के बीच में वापस आया, तो ऑब्वियस सी बात है आंसर विल बी दिस। बट अगर मैं बोलूं कि मैं गया तो 2 से 3 के बीच था, वापस 4 से 5 के बीच आया, तो लगभग मैं 2 घंटे के आसपास हो गया ना, तो इसका हम डबल कर देंगे। तो रेफरेंस टाइम हमें क्या दिया गया है और किस दौरान हम घर से बाहर गए, किस दौरान हम वापस आए, ठीक है, उस चीज का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। जैसे हम इस प्रॉब्लम में चलते हैं वापस से, ध्यान से देखिएगा क्या लिखा हुआ है कि हम दो से तीन वापस गए, घर से बाहर गए, पांच से छह वापस आए। तो अगर मैं देखूं दो से तीन, तीन से चार, ठीक है ना, तीन से चार, चार से पांच, पांच से छह, answer will be what, seven twenty by thirteen multiply with three, seven twenty by thirteen multiply with three. और ये समय कितना होता है, एक बार इसको अपन चेक कर लेते हैं, कैलकुलेट कर लेता हूं। 166, 166 मिनट, 166 मिनट मतलब 2 hours 46 minute and some second. तो answer will be B, answer will be B. अगर मान लो ये बोलता कि मैं दो से तीन के बीच गया था और पांच से छह की जगह छह से सात के बीच में आया, तो टू से थ्री ओ क्लॉक के बीच में तो मैं गया था, थ्री से फोर, फोर से फाइव, फाइव से सिक्स, सिक्स से सेवन, तो उस केस में क्या हो जाएगा, seven twenty by thirteen into four. ठीक है, तो कुछ भी नहीं करना, जिस टाइम पे आप गए हो उसका पहला और जिस टाइम पे आप आए हो इन दोनों का डिफरेंस ले लो, उसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, तो seven twenty by thirteen is the golden value. और हमेशा जो आंसर होगा वो हमेशा आंसर इस टाइप के क्वेश्चंस का होगा, n into seven twenty by thirteen, n into seven twenty by thirteen. Clear है बच्चों? ठीक है, चलो तो आई थिंक आपको समझ आया होगा। अच्छा, सेवन ट्वेंटी बाई थर्टीन को भी मैं अगर कन्वर्ट करूं मिनट्स में, थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव, सेवन जीरो थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव, ठीक है, तो फाइव, तो ये एक्चुअली में fifty five minute and five by thirteen, fifty five and five by thirteen minute होगा। ठीक है बेटा, चलो तो ध्यान रखिएगा बच्चों, ऑलरेडी अपना प्लस और कोर्स ऑनगोइंग है, फटाफट से जाओ सब्सक्राइब करो, Special Classes ज्वाइन किया करो जिसमें आपको लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस मिलती हैं, डाउट्स अपने पूछ सकते हो, इंटरेक्ट कर सकते हो, पोल्स में पार्टिसिपेट कर सकते हो, क्विज खेल सकते हो। ठीक है, Community ज्वाइन कर लो, सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप लोगों को यहाँ पर रेगुलर मिलते रहेंगे। ठीक है बच्चों, कुछ भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट देखा डिस्क्रिप्शन में फॉर्म दिया, फटाफट जाओ फॉर्म को फिल करो, जो भी फॉर्म को फिल करेगा सबसे पहले वो अपने लिए एक प्राइस क्लेम कर सकता है। वीडियो को जाने से पहले लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। और साथ ही साथ जिस भी टॉपिक पे, जिस भी कॉन्सेप्ट पे आपको वीडियो चाहिए, शॉर्टकट, ट्रिक्स, टिप्स, उस पे अपन वीडियो बनाएंगे, कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। ठीक है बच्चों, बाय बाय।